नाउ आपका TRANSFORMER बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बच्चे इसको देख के खुश हो जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता। यह एक लैमिनेटेड आयरन कोर है, याद रखिए क्या है, लैमिनेटेड आयरन कोर है। इसमें हम लोग इनपुट देते हैं, ठीक है, एसी इनपुट। तो यानी और एक चीज़ क्या है कि ये डीसी में काम नहीं करता है, एसी में ही काम करता है। डीसी में क्यों नहीं काम करता है? क्योंकि डीसी में फ्लक्स लिंकेज जो है वो चेंज नहीं होता है। एसी में क्या होता है, करंट घटते बढ़ता रहता है एवरी इंस्टेंट, तो करंट घटेगा बढ़ेगा तो उसका फ्लक्स भी घटेगा बढ़ेगा। तो इसको प्राइमरी कॉइल बोला जाता है। इसमें मान लीजिए number of turns N one है तो इसे हमको आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ टर्न अगर एन टू है तो ये आपको आउटपुट यहाँ पर मिल जाएगा। हम्म, ये आपका आउटपुट है, इसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल। ओके, तो अगर प्रिंसिपल बोलेगा तो प्रिंसिपल बोलेगा it is based on the principle of mutual induction because, uh, two, uh, coils are, uh, uh, inductively coupled. So if there is any change in the flux in one coil, the induced current can be produced in uh, other coil just because they are, uh, both the coils are inductively coupled. तो इसका डेफिनेशन आप लोग देख लीजिएगा। अगर बहुत शॉर्ट में लिखना है तो it based on the mutual induction. बहुत शॉर्ट में अगर किसी को याद नहीं हो रहा तो लिखेंगे it is a device which is based on the principle of mutual induction and where we can regulate the voltage, that is we can increase the voltage और you can decrease the voltage. और मात्र दो लाइन का आगे का कैलकुलेशन है उसको देख लीजिए। हम्म, शॉर्ट में minus N one d phi by D T और सेकेंडरी कॉइल के लिए क्या हो जाएगा minus N two d phi by D T. Okay, और दोनों को डिवाइड कर देंगे तो E one by E two cut के ये सब हो जाएगा N one by N two, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग वोल्टेज को बढ़ा भी सकते हैं, वोल्टेज को घटा भी सकते हैं। स्टेप अप TRANSFORMER बोलता है जब वोल्टेज बढ़ाना होता है, तो उस केस में स्टेप अप में क्या होता है, N two is greater than N one हो जाएगा। सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होगा, प्राइमरी में कम होगा। और स्टेप डाउन TRANSFORMER में एन वन ज़्यादा होगा, एन टू कम होगा। तो वन थिंग कि पावर दोनों में लेकिन सेम रहता है। यहाँ पर जो पावर होगा यहाँ पर भी वही पावर होगा, क्योंकि हम लोग पावर को इंक्रीज नहीं कर सकते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का थ्योरी से। तो power can not be increase. So जब हम वोल्टेज को बढ़ाएँगे तो वोल्टेज तो बढ़ जाएगा, लेकिन साइमल्टेनियसली करंट भी उसी रेशियो में घटेगा। तो इसमें पावर नहीं बढ़ता है। तो हम लोग क्या करते हैं, वोल्टेज बढ़ाना होता है तो हम लोग तो नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देंगे। अब करंट घटाने के लिए भी यही फॉर्मूला हम लोग यूज़ करते हैं। तो E one by E two equal to N one by N two होता है, और करंट जिस रेशियो में वोल्टेज अगर बढ़ेगा या घटेगा उसी रेशियो में करंट घटेगा बढ़ेगा। यानी वोल्टेज को अगर बढ़ाना है तो करंट घट जाएगा, करंट, वोल्टेज अगर डबल हो जाएगा तो करंट आधा हो जाएगा, वोल्टेज अगर तीन गुना हो जाएगा तो करंट, अ, एक बटा तीन हो जाएगा, हम्म, सेकेंडरी कॉइल में। तो हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसमिशन में यही थ्योरी यूज़ करते हैं कि हम लोग वोल्टेज को बढ़ा के करंट को घटा देते हैं, और करंट को घट जाने से क्या होता है कि पावर लॉस जो है वो कम हो जाता है। ठीक है, तो ये याद रखेंगे कि पावर जो है वो कांस्टेंट रहता है। प्राइमरी कॉइल में जो पावर होगा सेकेंडरी कॉइल में भी वही पावर होगा। अगर जितना जिस जितना फोल्ड हम लोग वोल्टेज बढ़ाते हैं उतना ही फोल्ड वोल्टेज घट जाता है, या जितना फोल्ड हम लोग वोल्टेज घटाते हैं उतना ही फोल्ड करंट बढ़ जाता है। तो हमको अगर करंट भी बढ़ाना होता है, घटाना होता है, तो भी हम लोग TRANSFORMER का यूज़ कर सकते हैं। खाली ये मतलब ये खाली वोल्टेज ही रेगुलेट करता है ऐसा बात नहीं है, it simultaneously regulates the current also. इससे हम लोग करंट भी बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, लेकिन एट the end finally जो है पावर आपका कांस्टेंट रहेगा। पावर कांस्टेंट होने का मतलब आपका E one I one must be equal to E two I two. तो ये है TRANSFORMER का। आपको TRANSFORMER अगर खाली कंस्ट्रक्शन वर्किंग रहेगा तो आप लोग देख लीजिएगा कंस्ट्रक्शन क्या है। अब मतलब लिखने के लिए मात्र इतना ही लिखिएगा तो आपको पूरा नंबर मिल जाएगा। आके थ्योरी में जो हम चीज़ बताए उसको भी ध्यान से सुनिए और उसको याद रखिए। तो जो आपको रिक्वायर्ड नॉलेज है वो आपको हो जाएगा परीक्षा, बोर्ड परीक्षा में थोड़ा अच्छा स्कोर करने के लिए।